दोस्तों बात कर लेते हैं टाटा ग्रुप से रिलेटेड एक बड़ी कंपनी के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। वैसे तो देखा जाए तो ओवरऑल टाटा ग्रुप वैसे ही बेहतरीन आपको दिखाई दे रहा है। हाँ, आज आपको टीसीएस के अंदर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। इससे पहले हमने वीडियो के माध्यम से आपको जो है बता दिया है, आप चाहें तो चैनल के पेज पर जाकर उसे चेक कर सकते हैं। फिलहाल में दोस्तों अगर बाकी की कंपनियों के बारे में बात करें तो बहुत ही बेहतरीन जो है उनके अंदर परफॉर्मेंस हम लोगों को अक्सर देखने को मिलता ही रहता है। जिस तरीके से बाजार के सेंटिमेंट्स हम लोगों को दिखाई दे रहे थे नेगेटिव, तो इसी बीच में जो है कुछ खबरें इस तरीके की हम लोगों को प्राप्त हो रही हैं, कहीं ना कहीं रुझान जो है पॉजिटिव दिखाई दे रहा है उन शेयर्स के अंदर। तो अगर देखा जाए तो जिस तरीके से टोटल मार्केट के अंदर हम लोगों को इस समय ऊपर के लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, तो काफ़ी सारे शेयर्स के अंदर इस समय तेज़ी का माहौल है और काफ़ी सारे शेयर्स अभी भी आपको जो है प्रॉफिट बुकिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं जगुआर लैंड रोवर के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि टाटा मोटर्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, जिस तरीके से लगातार हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी, 2-3 सालों तक लगातार जो है ये स्टॉक्स जो है गिरता हुआ नजर आया था। उसके पीछे जो कारण हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो जगुआर लैंड रोवर ही था। तो अब कहीं ना कहीं जिस तरीके से लगातार हम लोगों को खबरें दिखाई दे रही हैं, वापस से जो है ग्रोथ हम लोगों को इस समय देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब ये है कि ऑटो सेल्स के डेटा हम लोगों के सामने अवेलेबल है, तो कहीं ना कहीं अब जो है और भी ग्रोथ हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकती है। फिलहाल में इन्होंने यहाँ पे बताया है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोगों को जंप देखने को मिल रही है रिटेल सेल्स के अंदर। तो बहुत ही बेहतरीन जो है इस समय ये खबर कही जा सकती है। लगभग 12.4% की जंप हम लोगों को रिटेल सेल्स के अंदर देखने को मिल रही है जनवरी से लेकर मार्च पीरियड 2021 के दौरान। तो दोस्तों आप जानते हैं कि सेल्स बढ़ रही है, मजबूती देखने को मिल रही है, तो क्यू फोर के नंबर्स आने वाले हैं जो कि हो सकता है कि अप्रैल के बाद में हम लोगों को आते हुए नजर आए। तो कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन अब आपको रिजल्ट्स के अंदर भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों पूरी खबर क्या है सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आगे और भी जो है उछाल हमें इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिले। देखिए सबसे पहले बात करने वाले हैं चाइना के अंदर। तो चाइना के अंदर भी काफ़ी सारी गाड़ियां हम लोगों को दिखाई देती हैं बिकती हुई। तो कहने का मतलब ये है कि वहाँ पर भी हम लोगों को अगर कंपेयर करें तो लगभग 127% का उछाल देखने को मिल रहा है। और अगर देखें तो बाकी सारे देशों के अंदर भी हम लोगों को उछाल देखने को मिल रहा है, जिस तरीके से नॉर्थ अमेरिका के अंदर भी काफ़ी तगड़ा मोमेंटम इस समय देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही बड़ी खबर इस वक्त की ये निकल के आ रही है। अगर टोटल सेल्स की अगर बात करें तो लगभग 1,23,483 व्हीकल्स जो है बेचे गए हैं पिछले 3 मंथ के पीरियड में। तो अगर देखें तो फिलहाल में जो इन्होंने बताया है कि जो इनके रिजल्ट आने वाले हैं वो लगभग 31 मार्च 2021 का जो टाइम पीरियड है उसके ये आ सकते हैं सेकंड हाफ ऑफ मई, यानी कि सेकंड हाफ ऑफ मई के अंदर जो है इनके नतीजे जो है आते हुए नजर आएंगे। तो कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन दोस्तों तब तक आपको देखने को मिलेगा। और आप जान पा रहे हैं कि इस समय जो है बाजार भी हम लोगों को ट्रेंड में दिखाई दे रहा है, ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। तो स्टॉक्स के अंदर भी आपको चार चांद लगते हुए नजर आ रहे हैं। स्टॉक्स को समझ लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तीन सौ दो रुपये पर पहुंच चुका है। गिरावट लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को दिखाई दे रही थी, वापस से संकेत मिले हैं। लगभग साढ़े पाँच परसेंट के आसपास हम लोगों को स्टॉक्स में तेजी का मोमेंटम दिखाई दे रहा है। लगभग पंद्रह रुपये की तेजी स्टॉक्स के अंदर आज के दिन हुई है। तो भयंकर तेजी जो है हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली। देखिए अगर नीचे की बात करते हैं तो दो सौ अस्सी रुपये तक का लेवल आपको इसके अंदर देखने को मिला है। और अगर हाई की बात करें तो तीन सौ चार रुपये तक ये स्टॉक्स गया था। भयंकर तेजी जो है आज के दिन आपको इसी स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है। तो बड़ी खबर आई और बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट हमें कंपनी के अंदर देखने को मिला। देखिए पिछले पाँच दिनों से जो भी कुछ लेवल्स हम लोगों को देखने को मिल रहे थे, लगभग स्टॉक्स के अंदर तीन सौ बीस रुपये के आसपास से हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी। तो वापस से एक संकेत हम लोगों को दिखाई दे रहा है, कहीं ना कहीं और भी इंप्रूवमेंट हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए बराबर जिस तरीके से एक महीने के अंदर आपको चार्ट पैटर्न देखने को मिले, बराबर ये स्टॉक्स आपको ऊपर की तरफ भी मूव करता हुआ नजर आया था, बराबर इसके अंदर हम लोगों को गिरावट के संकेत भी दिखाई दिए। पर देखें तो कहीं ना कहीं बढ़िया खबर जो है इस समय निकल के आ रही। देखिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो अब तक बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है, जिस वजह से लगातार जो है, देखिए मैं आपको चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ, जिस वजह से लगातार जो है इस कंपनी के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही थी, कहीं ना कहीं जेएलआर की सेल्स की वजह से जो है हम लोगों को मार्केट डाउन होता हुआ नजर आया था। वापस से उसके अंदर ही अगर इंप्रूवमेंट हम लोगों को देखने को मिलेगा तो ये स्टॉक्स तो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ऊपर जाता हुआ दिखाई देने वाला है। फिलहाल में दोस्तों ये जो खबर निकल के आ रही है तो इसका इंपैक्ट ऐसा नहीं है, देखिए क्यू फोर के नंबर्स आने वाले हैं तब तक जो है आपको इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बट हाँ, मैं आपको कई बार जो है बताता रहता हूँ, कहीं ना कहीं खरीदारी करते वक्त आपको सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना है कि कम से कम आपके शेयर्स होने चाहिए और सिर्फ आपको नीचे की तैयारी करके चलनी। जिन लोगों ने इसके अंदर माल उठाया होगा और लगभग नीचे दो सौ अस्सी रुपये के आसपास जो है स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया था, तो कहीं ना कहीं अगर एवरेज बनाने के बाद में अच्छा खासा मोमेंटम जैसे कि आपको आज के दिन देखने को मिला है, तो रिटर्न भी आपके उसी के हिसाब से अच्छे खासे बनते हुए नजर आए होंगे। कंपनी के अंदर लगातार जो है उछाल देखने को मिल रहा है बिजनेस में, तो अगर 2016 से लेकर अगर अब तक की स्थिति देखें तो रेवेन्यू लगातार हम लोगों को प्रोग्रेस में ही दिखाई दे रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि 2020 के अंदर गिरावट हम लोगों को देखने को मिल चुकी है, बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब देखिए अगर नज़र डालें ईयर ऑन ईयर बेसिस के रिजल्ट के आधार पर, क्योंकि देखिए अगर लॉन्ग टर्म में आप निवेश करना चाहते हैं कंपनी में तो कहीं ना कहीं आपको ये सारी चीज़ें सही तरीके से ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि अभी जिस तरीके से क्यू फोर के नंबर्स आने वाले हैं तो कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन जो है आपको इस स्टॉक के अंदर भी देखने को मिल सकता है। तो अगर सेल्स की बात करते हैं तो 2016 के अंदर लगभग दो लाख तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के आसपास आपको सेल्स दिखाई दे रही है। देखिए उसके बाद में किस तरीके की कहानी हमें कंपनी के अंदर देखने को मिली है, अप एंड डाउन वाला सिलसिला बनता हुआ नजर आया। दो लाख उनहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास आपको देखने को मिली 2017 के अंदर। उसके बाद देखें तो दो लाख चौरानवे हज़ार करोड़ के आसपास, यानी कि बढ़ती हुई नजर आई है। उसके बाद 2019 में देखें तो तीन लाख एक हज़ार करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रही है। तो up and down, up and down आपको यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। मार्च 2020 तक की अगर स्थिति देखें तो गिरावट आपको देखने को मिली थी दो लाख इकसठ हज़ार करोड़ के आसपास आपको ये डेटा दिखाई दे रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से लगातार up and down, up and down हम लोगों को सेल्स में दिखाई दे रहा था पिछले कई सालों से, अब लगातार धीरे धीरे करके मोमेंटम हाई होता हुआ नजर आ रहा है इस साल।
इसी तरीके से दोस्तों अगर टोटल इनकम की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को वही सारे लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। लगभग दो लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ तीस करोड़ रुपए के आसपास आपको दिखाई दे रही है टोटल इनकम 2016 के अंदर। उसके बाद दो लाख सत्तर हज़ार करोड़ यानी कि कम होती हुई नजर आई। उसके बाद दो लाख पचानवे हज़ार करोड़ के ऊपर हम लोगों को जाती हुई नजर आई 2018 के अंदर। वापस से तेज़ी के संकेत दिखाई दिए तीन लाख चार हज़ार करोड़ के आसपास। तो वापस से गिरावट का संकेत हम लोगों को देखने को मिला है अभी हाल फिलहाल के ईयर में। तो दो लाख चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास हम लोगों को दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर भी आपको जो है up and down up and down का मूवमेंट देखने को मिला। अब अगर देखते हैं कंपनी को मुनाफा किस तरीके से होता हुआ नजर आया, तो मैं बात कर रहा हूँ नेट प्रॉफिट की। तो अगर इस साल की बात करते हैं तो दस हज़ार नौ सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए माइनस में आपको ये दिखाई दे रहा है। कहने का मतलब है कि इतना नुकसान जो है कंपनी को होता हुआ नजर आया। तो अगर तुलना करें तो पिछले साल से तो हम लोगों को कुछ कम नुकसान देखने को मिल रहा है, बट अगर उससे पहले देखें तो अच्छा खासा मोमेंटम भी हमें कंपनी के अंदर देखने को मिला है। देखिए 2016 के अंदर लगभग ग्यारह हज़ार सौ करोड़ के आसपास मुनाफा होता था, वहाँ से गिरावट देखने को मिली है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि बीच में इक्का दुक्का साल में हम लोगों को तेज़ी के संकेत भी दिखाई दिए, बट अगर देखें तो अभी हाल फिलहाल में हम लोगों को काफ़ी नुकसान जो है उठाना पड़ा है। तो अगर देखें तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से सेल्स जो है बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, और यही नहीं पिछली कई खबरें जो हैं इस तरीके की आई हैं जो कि पॉजिटिव संकेत की तरफ जो है इशारा करती हुई नजर आ रही है। कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन जो है अब आपको इनकी सेल्स के अंदर, इनके नेट प्रॉफिट के अंदर आगे आने वाले क्यू फोर्स में देखने को मिल सकता है। देखिए एक चीज़ आपको सही तरीके से ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए, मैं आपको बार बार बताता रहता हूँ। देखिए वो है कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, तो उनके अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको चेंजेस देखने को मिलते रहते हैं। कई बार क्या होता है कि प्रमोटर्स अपना माल जो है बढ़ाते हुए नजर आते हैं, खरीदारी करते हुए नजर आते हैं, या फिर जो है बिकवाली करते हुए नजर आते हैं। F I S D I S की एक्टिविटी किस तरीके से चल रही है, ये सारी चीज़ें भी आपको सही तरीके से ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रमोटर्स की। तो देखिए कंपनी के मालिक हैं, कहीं ना कहीं कंपनी के मालिक जो हैं सही तरीके से असली फ़ायदा जो है वही उठाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर कंपनियों के अंदर सबसे ज़्यादा जो हिस्सेदारी हम लोगों को दिखाई देती है वो प्रमोटर्स की हिस्सा दिखाई देती है। जब कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आती है तो कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा डिविडेंड भी कंपनी के प्रमोटर्स को ही मिलता है। उसके बाद एफ I को मिलता है, डी I को मिलता है, या फिर बड़े बड़े जो दिग्गज होते हैं उनको मिलता है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे अगर देखें तो दिसंबर 2019 के अंदर लगभग बयालीस परसेंट के आसपास आपको इनकी होल्डिंग दिखाई दे रही थी, तो वो ही सेम होल्डिंग जो है इनके अंदर अभी तक दिखाई दे रही, कोई भी बदलाव इसके अंदर नहीं दिखाई दे रहा है, पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। बट इसके अंदर भी एक वीक पॉइंट हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए ये जो आपको ग्रीन कलर की जो है चार्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्या है कि ये प्लेज होल्डिंग का चार्ट है। तो कहने का मतलब है कि प्लेज होल्डिंग भी कंपनी के अंदर बनी हुई है, लगभग तीन दशमलव नौ पाँच परसेंट शेयर्स जो हैं प्रमोटर्स ने अपने गिरवी रखे हुए हैं। तो ये भी सारी चीज़ जो आपको सही तरीके से एनालिसिस कर लेनी चाहिए। बात करते हैं विदेशी निवेशकों का क्या रुझान हम लोगों को कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। तो देखिए पंद्रह दशमलव छः एक परसेंट की होल्डिंग के साथ में बरकरार है, जो कि अगर देखें तो पिछले क्वार्टर से हम लोगों को थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। गिरावट लगातार दिखाई दे रही थी, बट कहीं ना कहीं होल्डिंग के अंदर हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिली थी सितंबर 2020 के क्वार्टर में।
इसी तरीके से दोस्तों अगर देखें तो डीआईएस की तरफ से किस तरीके की एक्टिविटी देखने को मिल रही है, तो पिछले क्वार्टर से यहाँ पर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है, लगभग बारह दशमलव सात एक परसेंट के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। इससे पहले देखें तो लगभग तेरह दशमलव दो एक परसेंट के आसपास देखने को मिल रही थी। तो ओवरऑल मोमेंटम देखें तो जिस तरीके से लगातार बिकवाली करते हुए नजर आ रहे थे, हाँ बीच में संकेत मिले थे, लगभग सितंबर 2020 के अंदर होल्डिंग बढ़ती हुई नजर आई थी, बट वापस से जो है इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से बात करते हैं पब्लिक की होल्डिंग की, तो लगभग उनतीस परसेंट के आसपास हम लोगों को देखने को मिल रही है, जो कि पिछले क्वार्टर से हम लोगों को ज़्यादा देखने को मिल रही है। दोस्तों अगर आप नए हैं और डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं। फिलहाल कंपनी के अंदर एक ऑफर चल रहा है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन करा रही और लॉन्ग टर्म में किसी भी तरीके का ये होल्डिंग पे चार्ज आपसे नहीं लेती है। तो अगर आप इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.